एपिसोड की शुरुआत में हम नान को देखते हैं जो लिनी से बोलती है कि मैं तुम्हारे और युआन के बीच की लड़ाई को देख सकती हूँ और इस मामले में मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ। जिस पर लिनी पूछती है कि कैसे, तो वो बोलती है कि तुम्हें खुद को बदलना होगा जिससे कि वो तुम्हें नोटिस करे। फिर वो उसे बताती है कि मेरे पास एक फ्रेंच ब्रांड आया है जो कि चाइनीज़ मार्केट में एंटर करना चाहता है और जब मैंने इस बारे में युआन से बात की तो वो चाहता था कि तुम इसके इंचार्ज बनो और इसी अपॉर्चुनिटी के जरिए वो इस प्रोजेक्ट की इंचार्ज बन सकती है। जो सुनकर लिनी खुश हो जाती है, पर उसे डर था वो ये सब कर भी पाएगी या नहीं, तो नान उसका हौसला बढ़ाती है, जिसके बाद लिनी इसके लिए सोचने लगती है। दूसरी तरफ हम शाओ शाओ को देखते हैं जो कि फेंगमिंग के हाथ का बना हुआ सूप ट्राई करती है, जो कि योंगी ने उसे बनाना सिखाया था और वो उसे काफ़ी पसंद भी आता है। तभी फेंगमिंग के डैड वहाँ पर आ जाते हैं जो कि योंगी के बारे में पूछते हैं कि वो काफ़ी टाइम से यहाँ पर नहीं आई, क्या वो मुझसे अब भी नाराज़ है? जिसके जवाब में फेंगमिंग कहता है कि नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। इतने में वहाँ पर लुओ आ जाता है जिसे देखकर शाओ शाओ जाने लगती है। तो लुओ उसे बताता है कि मुझे तो फेंगमिंग ने यहाँ पर बुलाया था, लेकिन वो बिना किसी की बात सुने यहाँ से चली जाती है। जिसके बाद फेंगमिंग भी अपना गुस्सा लुओ पर निकालता है क्योंकि बड़ी मुश्किल से तो वो उन दोनों को सामने लेकर आ पाया था, पर उसका सारा प्लान अब खराब हो गया। अगले दिन अब हम उर्फिला को देखते हैं जो कि नान पर गुस्सा कर रही थी कि उसका काम सिर्फ शाओ शाओ को लुओ से दूर करने का था, ना कि हेंशिंग के बारे में सबको बताने का। लेकिन नान बोलती है कि ये काम उसका नहीं है और बात रही शाओ शाओ की, तो उसका डिज़ाइन करियर अब ज़्यादा टाइम तक नहीं चल पाएगा। दूसरी तरफ शाओ शाओ योंगी को बताती है कि उसकी फेक न्यूज़ भी चल रही है कि उसने लुओ को छोड़ने के लिए पैसे भी लिए हैं, पर योंगी को उस पर पूरा भरोसा था कि वो वैसी नहीं है। तभी शाओ शाओ को युआन का कॉल आता है जो उससे बताता है कि तुम शाओबू प्रोजेक्ट पर काम कर सकती हो, लेकिन तुम्हारे डिजाइन्स पर नान का नाम होगा, जिसके जरिए वो कंपनी में भी रह पाएगी और शाओबू प्रोजेक्ट में भी काम कर पाएगी। लेकिन शाओ शाओ इसके लिए साफ साफ मना कर देती है क्योंकि वो अपनी मेहनत पर किसी और का नाम नहीं देख सकती थी। हालांकि युआन ये प्रोजेक्ट दूसरे डिजाइनर्स को दे सकता है, पर इससे प्रोजेक्ट ढीले होगा और कंपनी की रेपुटेशन पर सवाल उठेंगे, जो सुनकर शाओ शाओ सोचने का थोड़ा सा टाइम मांगती है। वहीं योंगी ये सब सुनने के बाद कहती है कि वो इस बार में युआन से बात करेगी। दूसरी तरफ लुओ नान को उर्फिला की कंपनी से बाहर आते हुए देखता है, जो बात उसे काफ़ी अजीब लगती है। अगले दिन अब योंगी युआन से शाओ शाओ के बारे में बात करने के लिए गई थी, लेकिन वो कहता है कि हमारी कंपनी का डिसीजन है, इस तरीके से आपको बीच में नहीं आना चाहिए। तो योंगी कहती है कि एक आर्टिस्ट का सारा क्रेडिट किसी और को देना काफ़ी बुरी बात है और अगर ये बात बाहर पता चली तो कंपनी के लिए और भी ज़्यादा बुरा होगा। तो युआन बोलता है कि कोई बात नहीं, फिर वो इसके लिए किसी और डिज़ाइनर को प्रोजेक्ट दे सकता है। लेकिन योंगी बोलती है कि अब काफ़ी दिन बीत चुके हैं और लोग इस न्यूज़ को कुछ ही टाइम में भूल जाएंगे। लेकिन युआन सिर्फ एक गेस पर अपनी पूरी कंपनी दांव पर नहीं लगा सकता था। कोई भी सोल्यूशन ना देखकर वो डायरेक्ट अपने क्लाइंट मिस्टर गाओ को फ़ोन करते हैं और उन्हें ऑप्शन बताकर उनसे डिसीजन पूछते हैं, जिस पर वो कहते हैं कि शाओबू काफ़ी ओल्ड फैब्रिक है और मैं नहीं चाहूँगा कि कोई ऐसा डिज़ाइनर जिसके कैरेक्टर पर सवाल उठे वो इस पर काम करे। दूसरी ओर लुओ उर्फिला से मिलता है और उसे पूछता है कि नान यहाँ पर क्या कर रही थी, कहीं शाओ शाओ से मेरे ब्रेकअप के पीछे उसका हाथ तो नहीं है। जिस पर वो बोलती है कि भला मुझे कैसे पता होगा। तो लुओ उसे बताता है कि नान पहले लीजी जी के खिलाफ गई थी और उसी ने उसे रिपोर्ट किया था, तो हो सकता है कि हेंशिंग वाली आइडेंटिटी को एक्सपोज करने में भी उसी का हाथ हो। जो सुनकर उर्फिला भी डाउट में आ जाती है, लेकिन उसने पहले ही इस बारे में नान से पूछा था और उसने मना किया था कि इस सब में उसका हाथ नहीं है।
साथ ही बात रही लीजी जी की, तो उसके बारे में उर्फिला उससे सारी बातें बताती है, जो सुनकर लुओ को बुरा लगता है कि उर्फिला की वजह से आज लीजी जी की ये हालत हो गई, इसीलिए वो यहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ हम शाओ शाओ को देखते हैं, जिसके पीछे नान उसे रोकने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि शाओ शाओ नान पर से अपना ट्रस्ट पूरी तरीके से खो चुकी थी और वह इस बात से भी दुखी थी कि अब उसके डिज़ाइंस पर उसके सिग्नेचर की जगह नान के सिग्नेचर होंगे। जिस पर नान उसे कहती है कि ये युवान का डिसीजन है और इसमें मेरा कोई भी हाथ नहीं है। पर शाओ शाओ काफ़ी अपसेट थी, इसीलिए वो बिना किसी बहस के अपने डिज़ाइन ड्राफ्ट नान को दे देती है। सीन अब योंगी पर आता है, जो कि फेंगमिंग से मिलकर उसे युवान टीम के बारे में बताती है, जो कि रेसिंग में नहीं आई थी और उसका कैप्टन कोई समर गुरु है जो कि रिटायर्ड हो चुका है, पर उसकी वजह से वो लोग जीत रहे थे। इसीलिए योंगी को लगता है कि फेंगमिंग और समर गुरु एक दूसरे को जानते होंगे, पर वो उसे रेसिंग के बारे में बात करने से मना कर देता है। जिस पर योंगी बोलती है कि अगर तुम शिंग की वजह से वापस रेसिंग में नहीं जाना चाहते तो तुम गलत हो, और वो बोलती है कि इस बार मैं तुम्हारी मदद करूंगी। पर फेंगमिंग कहता है कि ये इतना आसान भी नहीं है और यहाँ से चला जाता है, जो देखकर योंगी उसे कहती है कि वो रेस कोर्स में उसका इंतजार करेगी। दूसरी तरफ लेनी और युआन की बातों से लग रहा था कि अब उनके बीच में सब कुछ ठीक हो चुका है, जिस बात से लिनी भी काफ़ी खुश थी। पर जब वो बाहर आकर शाओ शाओ को देखती है तो वो उससे कोई भी बात नहीं करती, इसीलिए शाओ शाओ भी उससे बिना बात किए ही यहाँ से चली जाती है। फिर हम फेंगमिंग के डैड को देखते हैं जो कि सफाई कर रहे थे, जिन्हें रोकने के लिए वो फटाफट से उनके पास जाता है क्योंकि उसकी पांडा कॉस्ट्यूम वहीं पर रखी हुई थी। पर उसके डैड उसे रेस कोर्स में जाने के लिए कहते हैं क्योंकि वहाँ योंगी उसका इंतजार कर रही थी। ये सुनकर फेंगमिंग हैरान हो जाता है कि उसके डैड रेसिंग की बात कर रहे हैं क्योंकि वो हमेशा से ही उसके खिलाफ थे। फिर हम नान को देखते हैं जो कि काफ़ी ड्रिंक कर रही थी। तभी लू वहाँ पर आता है जिसे नान ने ही फ़ोन करके बुलाया था। वो उसे इस हाल में देखकर वापस चलने के लिए कहता है, पर नान उसे अपने साथ बैठा लेती है और उसे उनकी बात याद दिलाती है जिसमें अगर ली हारा तो वो मिलकर अपनी एक कंपनी शुरू करेंगे। तो लू बोलता है कि तुम्हारे साथ काम करने के लिए तो कोई भी राजी नहीं होगा क्योंकि तुम यान को एक तरीके से बर्बादी कर दोगी, पर नान के हिसाब से इस सब का जिम्मेदार वो खुद ही होगा। फिर वो उसे नज़दीक बुलाकर एक सीक्रेट बताती है कि रेक कंपनी के पास अब कोई भी फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं बचा है, जो सुनकर लू उसे वापस घर चलने के लिए कहता है। पर नान उसे बताती है कि वो उसे कितना पसंद करती है, लेकिन एक वो है जो कि शाओ शाओ के पीछे पड़ा हुआ है, जिस पर लू उसे साफ साफ बता देता है कि मैंने तुम्हें कभी भी पसंद नहीं किया, इसलिए तुम्हें मुझसे कोई उम्मीद नहीं लगानी चाहिए। जो सुनकर वो रोने लग जाती है। अगले दिन हम योंगी को देखते हैं जो कि शाओ शाओ की आंखें बंद करके उसे कंपनी में लेकर जाती है और जब योंगी उसकी आंखें खोलती है तो शाओ शाओ अपने डिज़ाइंस को सामने देखकर काफ़ी सरप्राइज थी। फिर वो इमोशनल होकर योंगी को गले लगा लेती है, जिसके बाद योंगी बताती है कि उसने इन डिज़ाइंस के ऑनलाइन रिव्यू पढ़े जो कि काफ़ी पॉजिटिव है और चाइना की टॉप फैशन मैगजीन ने भी इस डिज़ाइन की काफ़ी तारीफ की है। भले ही शाओ शाओ के सिग्नेचर इन डिज़ाइंस पर नहीं है, लेकिन इनकी डिज़ाइनर तो वही है ना, जिस सब के लिए शाओ शाओ योंगी को thanks कहती है। दूसरी ओर उर्फिला कंपनी के स्टॉक्स देख रही थी जो कि लॉस में जा रहे थे, इसीलिए वो अपनी असिस्टेंट से प्रोसीजर फॉलो करने के लिए कहती है। फिर हम शाओ शाओ को नॉन के साथ देखते हैं जो उसे सब कुछ बता देती है कि आज तक तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ उसमें मेरा हाथ था, चाहे वो तुम्हारा डिज़ाइन कॉपी करना हो या फिर डिज़ाइन खराब करना, जिससे शाओ शाओ समझ जाती है कि वो हमेशा से ही उसे टारगेट कर रही थी।
क्योंकि वो लू को पसंद करती थी, लेकिन लू शाओ शाओ को पसंद करता है, जिस बात से नाराज होकर नान उसका करियर खत्म करना चाहती थी। साथ ही वो उसे ये भी बताने लग जाती है कि उस वक्त तुम शेनचिंग कप के लिए लू के सामने आई थी, नहीं तो मैं ही स्टेज पर सबके सामने होती। यहाँ से अब हमें इनके कॉलेज का टाइम दिखाया जाता है, जहाँ पर शाओ शाओ एक इवेंट में पार्टिसिपेट करना चाहती थी पर उसे मौका नहीं मिल रहा था, जो चीज़ लू देख लेता है और वो जानबूझकर शाओ शाओ से टकरा जाता है, जहाँ वो उसे बताता है कि वो उस इवेंट कमेटी का मेंबर है। वो उसे उस इवेंट में ज्वाइन करने की बात कहता है, जिस पर शाओ शाओ कहती है कि तुम्हें नान को मौका देना चाहिए क्योंकि वो उनकी टीम ज्वाइन करना चाहती थी, पर लू उसे झूठ कह देता है कि वो तो दूसरी टीम ज्वाइन कर चुकी है। जो सब कुछ नान पास ही में खड़े होकर सुन रही थी और उसे काफी बुरा लगता है। प्रेजेंट में वो उसे बताती है कि उस कॉम्पिटिशन की बैक स्टेज पर जब उसने लू को प्रपोज किया था तब उसका ध्यान सिर्फ शाओ शाओ पर ही था कि कहीं वो उन्हें इस तरह से देखकर गलत ना समझ ले, क्योंकि वो सिर्फ तुम्हें ही पसंद करता है। इसके बाद हम योंगी को देखते हैं जो कि लू को अपने काम के साथ प्रोफेशनल रहने के लिए समझाती है। इसके लिए वो उसकी मदद करेगी ताकि वो इंडिविजुअली प्रोजेक्ट पर काम कर सके, जिसके लिए वो उसे thanks कहता है। फिर वो उसे अपने लिए किसी राइट पर्सन से मिलने के लिए बोलती है, पर लू कहता है कि उसके लिए सिर्फ शाओ शाओ ही राइट पर्सन है और मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाहता जिससे आगे चलकर मुझे रिग्रेट हो। फिर वो बताता है कि शाओ शाओ अपने लिए एक स्टूडियो ढूंढ रही थी जो कि बोसियो कंपनी के पास हो, इसीलिए वो आइडिया देता है कि उन्हें शाओ शाओ के लिए एक पार्टी अरेंज करनी चाहिए ताकि वो और लोगों से मिल सके, जिसका ये आइडिया योंगी को अच्छा लगता है और इसकी जिम्मेदारी वो उसे ही दे देती है। दूसरी ओर नान शाओ शाओ पर इल्ज़ाम लगा रही थी कि उसने लू को हमेशा बस एक खिलौने की तरह इस्तेमाल किया है, जिस पर शाओ शाओ बोलती है कि कॉलेज टाइम में आपने सिर्फ उसे पसंद किया जो कि आपको पसंद नहीं करता था, तो इस समय मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था। और वो उसे किसी साइकेट्रिस्ट को दिखाने के लिए बोलती है ताकि आगे चलकर वो एक नॉर्मल रिलेशनशिप हैंडल कर सके। साथ ही वो उसे ये भी बताती है कि मैं अपना खुद का एक स्टूडियो खोलने जा रही हूँ जिसका नाम समर स्टूडियो होगा। इसके लिए वो नान को thanks कहती है क्योंकि एक बार उसने उसे कहा था कि वो एक बड़ी डिज़ाइनर बनेगी, जिसके बाद जब वो जाने लगती है तो नान उससे हेल्प मांगती है कि वो लू को बता दे कि उसने कभी भी रिग्रेट फील नहीं किया। इसके बाद हम शाओ शाओ को कंपनी में देखते हैं जहाँ युआन मीटिंग में सभी को बताते हैं कि उन्होंने शाओ प्रोजेक्ट के डिज़ाइंस पर फिर से शाओ शाओ का सिग्नेचर वापस ले लिया है और वो यहाँ पर शाओ शाओ को ग्रुप वन का और लिनी को ग्रुप टू का डिज़ाइन डायरेक्टर प्रमोट कर देते हैं। लेकिन इस सब से शाओ शाओ बिल्कुल भी खुश नहीं दिख रही थी, जिसके बाद वो युआन से कहती है कि मैं ये डायरेक्टर की पोस्ट नहीं ले सकती, जो सुनकर युआन काफ़ी गुस्सा हो जाता है और उस पर इसके लिए चिल्लाने लगता है, जिसके जवाब में वो उसके अब तक के डिसीजन बताने लग जाती है जो सिर्फ उसने अपने मतलब के लिए लिए थे, फिर चाहे सामने वाले को कितना ही बुरा क्यों ना लगे। जो सब सुनकर वो उसे काम से निकाल देता है और शाओ शाओ भी गुस्से में यहाँ से चली जाती है, पर लिनी उसे रोककर समझाने की कोशिश करती है तो शाओ शाओ युआन के अफेयर के बारे में उससे बात करती है और लिनी से पूछती है कि तुम तो इस आदमी को अच्छे से जानती हो पर फिर भी उसकी साइड ले रही हो। पर लिनी युआन के खिलाफ कोई भी बात नहीं सुन पाती और यहाँ से चली जाती है। सीना बुरफिला पर आता है जो कि योंगी से शाओ शाओ की तारीफ करती है क्योंकि उसे समझ में आ गया था कि शाओ शाओ अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को लेकर काफ़ी हार्ड वर्किंग और रिस्पॉन्सिबल है। उसके मुंह से शाओ शाओ की तारीफ सुनकर योंगी भी खुश हो जाती है और उसके बारे में अपनी मॉम से बात करने के लिए बोलती है, जिसके लिए उर्फिला पहले से ही पीछे हट जाती है क्योंकि वो अपनी मॉम को बहुत ही अच्छे से जानती थी कि वो शाओ शाओ को कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेंगी।
सीन अब शिफ्ट होता है जहाँ पर लुओ शाओ शाओ के घर के बाहर उसका वेट कर रहा था। तभी शाओ शाओ वहाँ पर आ जाती है, जिससे लुओ अपनी गलती के लिए माफ़ी मांगता है और उसे प्रॉमिस करता है कि वो आइंदा से ऐसा कुछ नहीं करेगा। तो शाओ शाओ बोलती है कि प्रॉमिस तो तुमने झूठ ना बोलने का भी किया था, पर लुओ यहाँ पर उसे आखिरी चांस मांगता है। तो शाओ शाओ बोलती है कि मैं तुम्हें देखना नहीं चाहती और यहाँ से चली जाती है। अगली सुबह लुओ अपने रूम में शाओ शाओ के साथ बिताए हुए मोमेंट्स को याद करके काफ़ी मिस कर रहा था। तभी उसे याद आता है कि शाओ शाओ ने उसे उसके लिए सॉन्ग लिखने के लिए कहा था। इतने में उसकी नज़र रूम में रखी हुई गिटार पर पड़ती है, जिसके बाद वो उस गिटार को जब निकालता है तो उसे कुछ घबराहट सी होने लग जाती है। लेकिन शाओ शाओ के लिए वो खुद को संभालता है और गिटार प्ले करना शुरू कर देता है, पर इससे उसका चेस्ट पेन काफ़ी बढ़ रहा था। दूसरी ओर शाओ शाओ लू को नान का मैसेज देने गई हुई थी। फिर वो यहाँ पर उसे अपनी फीलिंग्स भी बताकर अपने मन को क्लियर करता है और कहता है कि हम फ्रेंड्स तो रह ही सकते हैं ना, जिसकी दोस्ती शाओ शाओ एक्सेप्ट कर लेती है। यहाँ से अब हम युआन को देखते हैं, जिसके कैबिन में एक एम्प्लॉय उसके लिए कॉफ़ी लेकर आती है, जिसके जाने के बाद वहाँ पर लेनी आती है और वो भी युआन के लिए कॉफ़ी लेकर आई थी। पर वो देखते हैं कि उसके पास पहले से ही कॉफ़ी है, तो युआन झूठ कह देता है कि अरे ये तो कल की कॉफ़ी है, जो सुनकर वो अपना लाया हुआ कप वहाँ पर रख देती है और उसे शाओ शाओ के बारे में बात करती है। पर युआन को शाओ शाओ की बात का बुरा नहीं लगता, क्योंकि अब वो खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहती थी। इतने में वहाँ पर एक एम्प्लॉय आती है जो कि युआन का सनफ्लावर ब्रॉच रिपेयर करके वहाँ पर ले आई थी। जो चीज़ जब लिनी देखती है तो उसे याद आता है कि ये ब्रॉच उसी ने उसे दिया था और युआन ने आज तक इसे संभाल कर रखा हुआ है, जिस बात से वो खुश होकर यहाँ से चली जाती है। फिर हम युवाई को देखते हैं जो कि ओरफिला से मिलकर उसकी लो कंपनी के बारे में बात कर रहा था, क्योंकि उसने न्यूज़ में देखा था कि वो फाइनेंशियल चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, जिस बात से ओरफिला भी काफ़ी परेशान थी। तो वो यहाँ पर उसे अपनी रिहर्सल पर इन्वाइट करता है। तो ओरफिला बोलती है कि उसका एक फ्रेंड ड्रामा का इन्वेस्टर है और वो उसे ज़रूर रिकमेंड करेगी, जो सुनकर वो काफ़ी खुश हो जाता है। सीन अब यहाँ से लुओ पर आता है जो कि फेंगमिंग से शाओ शाओ की फेवरेट प्लेसेस के बारे में पूछता है, जिस पर वो बताता है कि ऐसी एक जगह तो है लेकिन वहाँ पर हम तीनों के अलावा और कोई भी नहीं गया है। जब लुओ उसे भी वहाँ पर ले चलने के लिए कहता है तो फेंगमिंग पहले शाओ शाओ से पूछने के लिए बोलता है, क्योंकि उसको डर था कि अगर उसे पता चला कि तुम मेरे साथ वहाँ पर गए तो वो मुझे मार डालेगी। फिर वो उसे शाओ शाओ की पार्टी के बारे में बताता है जहाँ वो उसे फेस टू फेस मिलकर बात कर सकता था, पर लुओ बोलता है कि वो अपने लिए और कोई रास्ता ढूंढ लेगा। वहीं ऑफिस में लिनी युवान के जाने के बाद उसके कैबिन में आती है, जहाँ वो देखती है कि वहाँ पर जो कॉफ़ी रखी थी वो अभी तक भरी हुई थी, यानी कि उसने उससे झूठ बोला था कि वो कल की कॉफ़ी है। वो नोटिस करती है कि उस कप पर भी वैसा ही सिंबल बना हुआ था जो कि अक्सर वो युवान के लिए बनाया करती थी, जिससे लेने का दिल टूट जाता है और वो समझ जाती है कि युवान अभी भी उसे चीट कर रहा है और वो बिल्कुल भी नहीं बदला। अब जैसे ही वो कबर्ड खोलती है तो देखती है कि उसमें कंपनी की हर एक फीमेल एम्प्लॉय का नाम के आगे उनकी बर्थ डेट और उनसे जुड़ी हुई इन्फॉर्मेशन लिखी हुई थी। ये देखने के बाद वो रोने लग जाती है और युवान के लिए उसका गुस्सा काफ़ी बढ़ जाता है। साथ ही यहाँ पर काफ़ी सारे और कप्स भी रखे हुए थे जो कि उसे बाकी लड़कियों ने दिए थे। दूसरी तरफ फेंगबिंग पांडा कॉस्ट्यूम को लेकर पैम्पलेट्स डिस्ट्रीब्यूट करने जा रहा था, पर उसके डैड उसे देख लेते हैं और इस बार फेंगबिंग उनसे झूठ नहीं बोल पाता। डैड भी यहाँ पर उसे बोलते हैं कि उन्होंने पहले उसे इस कॉस्ट्यूम में रेस्टोरेंट के पैम्पलेट्स बांटते हुए देख लिया था और उसे ऐसा काम करके देखकर उन्हें काफ़ी बुरा लगा।
यहाँ पर डैड को भी अब अपनी गलती समझ में आ गई थी कि अपनी एक्सपेक्टेशन के सामने उन्होंने फेंगमिंग के बारे में कभी भी नहीं सोचा और अब वो उससे अपनी रेसिंग पैशन को फॉलो करने के लिए कहते हैं। फिर हम वापस से लेनी को देखते हैं जो कि युवान से मिलने के लिए उसके घर जाती है, जिसे वापस देखकर युवान काफ़ी खुश होता है और उसे गले लगा लेता है। पर लिनी काफ़ी दुखी थी और वो फिश को खाना खिलाते खिलाते युवान को बताती है कि वो प्रेग्नेंट है, जो सुनकर वो काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाता है और पीछे हट जाता है। पर लिनी यहाँ पर उसे गले लगाकर शादी करने के लिए कहती है, लेकिन युवान इस सब के लिए रेडी नहीं था, इसलिए वो इस बच्चे को उसे गिराने के लिए बोलता है। पर लिनी इस बच्चे को रखना चाहती थी और युवान से शादी करके अपनी फैमिली को आगे बढ़ाना चाहती थी, पर युवान कहता है कि ये मेरा बच्चा नहीं हो सकता, जो सुनकर लेने को काफी बुरा लगता है और वो युवान को थप्पड़ मारकर यहाँ से चली जाती है। अगले दिन फिर हम शाओ शाओ को पार्टी में देखते हैं जहाँ पर लुओ सबसे पहले आ गया था। इतने में शाओ शाओ भी आ जाती है जो कि लुओ को गिटार के साथ देखकर समझ गई थी कि उसने उसके लिए गाना लिखा है। तभी लुओ उससे पूछ लेता है कि तुमने मुझे गाना लिखने के लिए क्यों कहा था, तो शाओ शाओ उसे बताती है कि फेंगमिंग के लिए शिंग गाना लिखा करती थी, बस इसीलिए मैं चाहती थी कि मेरे लिए भी कोई सॉन्ग्स लिखे। जो सुनकर वो हैरान हो जाता है कि शिंग सॉन्ग्स लिखती थी। उसके बाद वो उसे डिज़ाइन की गॉडेस कहता है, जो सुनकर वो हंसने लग जाती है और उसे गले लगा लेती है। लुओ अब शाओ शाओ को सरप्राइज देने के लिए उसकी आंखें बंद करवाता है। फिर वो वहां पर रखे कैमरा में रिकॉर्डिंग शुरू करता है और गिटार लेकर उसके लिए लिखा हुआ सॉन्ग गाना शुरू करता है, जो सुनकर शाओ शाओ को काफ़ी अच्छा लगता है। पर तभी अचानक से उसके चेस्ट में काफ़ी तेज़ पेन होने लग जाता है और वो बेहोश होकर नीचे गिर पड़ता है, जिसकी ये हालत देखकर शाओ शाओ काफ़ी घबरा जाती है और उसे उठाने की कोशिश करती है। अगले सीन में अब हम शाओ शाओ, योंगी और फेंगमिंग को देखते हैं जो कि लुओ को हॉस्पिटल ले जाते हैं, जहाँ शाओ शाओ को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसे अचानक से क्या हो गया, जिसे योंगी बताती है कि लुओ को हार्ट में प्रॉब्लम है। ये सुनकर शाओ शाओ हैरान हो जाती है क्योंकि इस बारे में उसने कभी भी उसे कुछ नहीं बताया था। तो फेंगमिंग बोलता है कि वो तुम्हें परेशान नहीं करना चाहता था, इसीलिए उसने ऐसा किया। दूसरी तरफ हम उर्फिला को देखते हैं जो कि यूवई की रिहर्सल देखने के लिए गई हुई थी, लेकिन यूवई अंदर बिजी था, इसीलिए वो बाहर ही उसका वेट करती है। इतने में उसे योंगी का फ़ोन आता है जो उसे लियो की कंडीशन के बारे में बताती है, जो सुनकर वो काफ़ी टेंशन में आ जाती है। तभी यूआई भी उसे नोटिस करते है और अपनी रिहर्सल देखने के लिए बुलाता है, लेकिन इस वक्त वो काफ़ी जल्दी में थी, इसीलिए वो उसे अपनी फ्रेंड की ड्रामा की स्क्रिप्ट देती है और यहाँ से चली जाती है। सीना वापस से शाओ शाओ पर आता है जो कि लियो के लिए काफ़ी परेशान हो रही थी। तभी फेंगमिंग उसे उस गिटार के बारे में पूछता है क्योंकि वो शिंग का गिटार था जो कि शाओ शाओ सिंगापुर जाकर उसकी गिरफ्त पर रख कर आई थी, जिस पर वो कहती है कि शायद लुओ ने उस वक्त उसे उठा लिया होगा, लेकिन उसने ऐसा क्यों किया जिसका जवाब तो कोई भी नहीं जानता था। इतने में योंगी कुछ फ्रूट्स लेकर वापस आती है। शाओ शाओ फिर उन लोगों को वापस भेज देती है और बोलती है कि मैं यहाँ पर संभाल लूंगी, इसीलिए वो लोग यहाँ से चले जाते हैं। शाओ शाओ फिर लोगों के पास जाकर उसे कहती है कि मैंने तो तुम्हें कब का माफ़ कर दिया था, बस तुमने नोटिस ही नहीं किया। तभी उर्फिला घबराई हुई वहाँ पर आती है, जिसके पूछने पर शाओ शाओ बताती है कि लोगों को हार्ट अटैक आया था, लेकिन अब वो खतरे से बाहर है, जो सुनकर उसे थोड़ी सी शांति मिलती है। जिसके बाद वो शाओ शाओ से माफ़ी मांगती है और लोगों का ध्यान रखने के लिए thanks बोलती है। तो शाओ शाओ भी बोलती है कि अब उन्हें अपने बीच में सब कुछ पहले से शुरू करना चाहिए। इतने में शाओ शाओ को भूख लग जाती है, इसलिए उर्फिला उसके लिए खाना लेने चली जाती है।
अगली सुबह अब जब लुओ को होश आता है तो वो देखता है कि शाओ शाओ उसके पास ही सो रही थी, जिसे वो ब्लैंकेट से कवर कर देता है। तभी वहाँ पर डॉक्टर लुओ की रिपोर्ट्स लेकर आते हैं, जिनसे बात करने के लिए लुओ उनके कैबिन में चला जाता है, जहाँ डॉक्टर उसे उसके हार्ट ट्रांसप्लांट के बारे में बात कर रहे थे और बताते हैं कि तुम्हारी बॉडी में अभी जो हार्ट लगा हुआ है वो किसी लड़की का था। ये सब जानकर लुओ शॉक हो जाता है और ऐसा लग रहा था कि जैसे उसे इस सब के बारे में पता ही ना हो। डॉक्टर फिर उसे बताते हैं कि ऑपरेशन के एक साल बाद तुम्हारी बॉडी इस हार्ट को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही है, जिसका कारण ये था कि लुओ के इमोशंस में काफ़ी चेंजेस आ रहे हैं और उसकी हालत काफ़ी ख़राब हो रही थी। जिस पर लुओ ने बताता है कि अक्सर उसे किसी लड़की के विजन्स आते हैं, जिसके जवाब में डॉक्टर कहते हैं कि ट्रांसप्लांट केसेस में अक्सर ऐसा होता है। फिर वो उसके पूछने पर यह भी बताते हैं कि ट्रांसप्लांट किए हुए पेशेंट्स की लाइफ टाइम मैक्सिमम तेरह साल होती है, जो सुनकर लुओ परेशान हो जाता है और इस बात को सबसे सीक्रेट रखने के लिए बोलता है। कैबिन से बाहर आने के बाद लुओ योंगी को फ़ोन करता है, जो कि फेंगमिंग की हार्ड डिस्क वापस लेने के लिए गई हुई थी। लुओ फिर यहाँ पर उसे अपनी हार्ट सर्जरी वाली बातें छुपाने के लिए कहता है, तो योंगी बोलती है कि ये सब तुम्हारा डिसीजन है, इसीलिए जब तुम चाहो तो किसी को भी बता सकते हो। दूसरी तरफ हम लेनी को देखते हैं, जो कि युवान की गैर मौजूदगी में उसके कैबिन में चली जाती है और उसके लैपटॉप से property transfer application, foreign purchase जैसी इन्फॉर्मेशन की फोटोज खींचकर वहां से चली जाती है। लेकिन जब थोड़ी देर बाद युवान वापस आता है तो अपने लैपटॉप की हालत देखकर वो समझ गया था कि यहाँ पर कोई आया, इसलिए वो सिक्योरिटी से सी C T V footage check करवाने के लिए कहता है कि उसके कैबिन में कौन आया था। फिर हम उर्फिला को देखते हैं, जो कि डॉक्टर से मिलकर लोगों की कंडीशन के बारे में जानने के लिए गई थी, जहां डॉक्टर उसे बताते हैं कि उसकी ऐसी हेल्थ कंडीशन हार्ट ट्रांसप्लांट की वजह से हो रही थी, पर फिलहाल वो ठीक है। ये सुनकर वो हैरान हो जाती है कि लोगों को उसके हार्ट ट्रांसप्लांट के बारे में पता चल गया है, क्योंकि उसकी मॉम और उसने उससे ये बात छुपाई थी। जहां डॉक्टर भी बोलता है कि लोगों की कंडीशन ऐसी हो गई थी, इसीलिए हमें उसे ये बात बतानी पड़ी और हमें पता चला कि लोगों के पास कम टाइम बचा है, जो बात उर्फिला पहले से ही जानती थी। सीने वापस से युवान पर आता है, जिसे पता चल गया था कि उसकी कैबिन में लेनी आई थी, इसलिए वो अपने घर पर उसे मिलने के लिए बुलाता है, जिसके आने पर वो उसे अपने कल के बर्ताव के लिए माफ़ी मांगता है और उसे बताता है कि उसने पिछली रात इस बारे में काफ़ी सोचा और वो उसे शादी करना चाहता है, जो सुनकर उसे यकीन ही नहीं हो रहा था और वो काफ़ी खुश होकर उसे गले लगा लेती है, जो देखकर वो उसे अपने पास बुलाता है। दूसरी तरफ शाओ शाओ जब लुओ को होश में देखती है तो काफ़ी एक्साइटेड होकर उसे गले लगा लेती है। इतने में पीछे से उर्फिला आ जाती है, जो कि शाओ शाओ को डॉक्टर की बातें बताती है कि लुओ अब ठीक है और वो झूठ कहती है कि उसका हार्ट बचपन से ही कमज़ोर है, इसलिए ये सब हुआ। फिर जब शाओ शाओ वॉशरूम में जाती है तो लुओ उर्फिला से अपने अब तक के बिहेवियर के लिए माफ़ी मांगता है, जिस पर वो कहती है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, वो एक फैमिली है, और वो उसे ये सब कुछ मॉम से छुपाने के लिए कहता है क्योंकि वो नहीं चाहता था कि मॉम परेशान हो, जिसके लिए वो भी मान जाती है। इतने में उसे किसी का कॉल आता है जिसे बात करने के लिए वो बाहर चली जाती है। वहीं युवान लेने के लिए खाना बना रहा था, जो देखकर उसे काफ़ी अच्छा लगता है और वो युवान से पूछती है कि वो किसी और लड़की के पास तो नहीं जाएगा ना, इस पर वो ना में जवाब देता है और बताता है कि उन सबको मेरा पैसा चाहिए था पर तुम अलग हो। फिर लिनी पूछती है कि वो शादी कब कर रहे हैं, तो वो बताता है कि मेरा सारा काम खत्म होने के बाद, जो सुनकर वो काफ़ी खुश हो जाती है और अंदर फ्रेश होने के लिए चली जाती है, जिसके जाने पर युवान उसका फ़ोन ढूंढता है लेकिन वो उसे कहीं पर भी नहीं मिलता। इसका मतलब वो उसे इतना प्यार इसीलिए दिखा रहा था क्योंकि वो उसके फ़ोन में मौजूद फोटोज़ को डिलीट करना चाहता था। सीन वापस से लुओ पर आता है जो कि एक पेशेंट को अपने टफ टाइम में अपनी फैमिली से बात करते हुए सुनकर काफ़ी इमोशनल हो जाता है, क्योंकि वो जानता था कि उसकी सिचुएशन भी जल्दी वैसी हो जाएगी अगर वो शाओ शाओ के साथ रहा तो, जिसे रोता हुआ देखकर शाओ शाओ को कुछ भी समझ नहीं आता। फिर वो उसे बोलता है कि अगर उस आदमी की वाइफ की जगह तुम होती तो क्या तुम उसके साथ रहती या फिर उसे छोड़ देती। जिस पर शाओ शाओ बोलती है कि अगर मैं सच में उस इंसान से प्यार करती हूँ तो हमेशा उसके साथ ही रहूँगी, चाहे जो कुछ भी हो। ये सुनकर लुओ को तसल्ली मिल जाती है। फिर शाओ शाओ उसे शिंग के गिटार के बारे में पूछती है कि वो उसके पास क्या कर रहे हैं, तो लुओ उसे ठीक से जवाब नहीं देता और कहता है कि वो मुझे अच्छा लगा इसीलिए मैंने उठा लिया। तो शाओ शाओ बोलती है कि मुझसे मिलने के बाद तुम उसे मुझे वापस भी तो कर सकते थे ना, लेकिन वो बोलता है कि वैसा गिटार मुझे हमेशा से चाहिए था, जिसकी ऐसी बातें सुनकर उसे काफ़ी अजीब लगता है। लुओ उसे बोलता है कि तुम्हें इतने टाइम डेट करने के बाद मुझे समझ आया कि तुम किस तरह की लड़की हो और हम दोनों की ज़िंदगी काफ़ी अलग है। जिसके बाद वो उसे अपने आप से ब्रेकअप करके लू के पास जाने के लिए कहता है, जो सुनकर वो काफ़ी हैरान हो जाती है। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो एंड I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए गुड बाय।